Hello everyone, myself Nirmal Biswal और आज हम एक ब्यूटीफुल ऑप्टिकल फिनोमेना जिसका नाम है SUN HALO उसका एक्सप्लेनेशन करेंगे। और फ्रेंड्स, आप सभी को ये न्यूज़ मिला होगा या आपने सोशल मीडिया में देखा होगा कि रिसेंटली बैंगलोर में बस 24 मई को एक दिन पहले बैंगलोर में सवेरे सवेरे 11 बजे एक ब्यूटीफुल ऑप्टिकल फिनोमेना लोगों को दिखने लगा। ओके, ये कुछ रेयर ऑप्टिकल फिनोमेना था और ये जो ऑप्टिकल फिनोमेना कुछ ऐसा ही दिख रहा था, सन के चारों तरफ से ऐसा एक रिंग जैसे दिख रहा था जिसमें कलर्ड पैटर्न दिख रहा था, जस्ट लाइक रेनबो। रेनबो में जैसे हम कलर्ड पैटर्न देखते हैं वैसा ही कलर्ड पैटर्न यहां पर भी देखने को मिला। तो ये एकदम रेयर था, इंडिया के लिए तो रेयरेस्ट था और लोगों ने इसको देखा और बहुत सारे लोगों ने इसको अलग-अलग तरीके से इंटरप्रीट किए। हम्म, कोई बोल रहा था कि ये है एक रिंग ऑफ फायर, उसको रिंग ऑफ फायर बोला। किसने इसको बोला कि ये जो है सन का एक इंडिकेशन है कि कुछ बुरा होने वाला है। <laughs> तो ऐसे अलग-अलग लोग जो है अलग-अलग तरीके से इसको इंटरप्रीट किए। फ्रेंड्स, एक्चुअली ये ऐसा नहीं है, ये एक सिंपल ऑप्टिकल फिनोमेना है, ये एक नेचुरल फिनोमेना है जो हम ऑप्टिक्स में एक्सप्लेन कर सकते हैं। ओके, आज हम उसके बारे में एक्सप्लेनेशन करेंगे बड़े मजेदार तरीके से। आज के सेशन आप एंजॉय कीजिए। फ्रेंड्स देखिए, ये जो फिनोमेना क्रिएट होता है तो नॉर्मली इसका रीजन क्या होता है, मैं आपको एक छोटा सा इंफॉर्मेशन देता हूं। ये आप लोग स्कूल में पढ़ते हैं, आप जानते हैं कि जब जब कोई लाइट, जब कोई व्हाइट लाइट, व्हाइट लाइट पास होता है किसके थ्रू, प्रिज्म के थ्रू पास होता है, तो ये जो व्हाइट लाइट है ये स्प्लिट होता है इनटू डिफरेंट कलर्स और हम इसको बोलते हैं dispersion of light. This phenomena is called as dispersion of light, जिसमें आपको violet, okay, V I B G Y O R, R means red, तो नीचे वायलेट और ऊपर रेड कलर दिखता है। ये प्रोसेस जो है, ये प्रोसेस का यहां पे भी कुछ ना कुछ योगदान है, तभी मैंने डिस्पर्सन ऑफ लाइट का बात कर रहा हूं। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो SUN HALO क्रिएट होता है, SUN HALO, इसका नाम है SUN HALO, ये जब क्रिएट होता है उसके लिए कुछ चीजों का रिस्पॉन्सिबिलिटी होना जरूरी है। कुछ चीजें, कुछ चीजें जैसे कि आपको देखिए यहां पे एक क्लाउड दिख रहा है, ये जो क्लाउड है ना, ये, ये काफी हाइट में है। आपने सुना होगा कि एटमॉस्फेयर के अलग-अलग लेयर्स होते हैं, उसमें से सबसे जो नीचे वाला लेयर होता है जिसको हम बोलते हैं ट्रोपोस्फियर। ट्रोपोस्फियर में ये सबसे ऊपर वाला लेयर है। ट्रोपोस्फियर के एकदम ऊपर वाला हिस्सा में ये जो क्लाउड्स है, ये क्लाउड्स बड़े अजीब से क्लाउड्स होते हैं, काफी थिन क्लाउड्स होते हैं और इस क्लाउड में छोटे-छोटे छोटे-छोटे आइस क्रिस्टल्स जो हैं सस्पेंडेड स्टेट में रहते हैं। बहुत ही छोटे और थिन आइस क्रिस्टल्स होते हैं। यही आइस क्रिस्टल ही SUN HALO प्रोड्यूस करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, राइट। सो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। जैसे ये देखिए, अगर उसी क्लाउड को, वो जो थिन क्लाउड है उसको हम मैग्नीफाई करते हैं तो आपको ये जो दिख रहा है ना, ऐसे क्रॉस्ड फॉर्म में दिख रहा है, so these are the ice crystals. ऐसे कई सारे आपको आइस क्रिस्टल्स नजर आएंगे, राइट। और अगर हम इसमें से कोई भी आइस क्रिस्टल को आइसोलेट करें तो देखिए ये एक स्ट्रक्चर है आइस क्रिस्टल का, ये एक स्ट्रक्चर है आइस क्रिस्टल का, इसको मैग्नीफाइड वर्जन में आपको दिखाया जा रहा है। तो ये आइस क्रिस्टल जो है ये लाइट को डिस्पर्सन करते हैं और यही रिस्पॉन्सिबल होते हैं SUN HALO के लिए, राइट। अब देखिए, जैसे मैं आपको इसको थोड़ा सा इसका मैकेनिज्म मैं आपको एक्सप्लेन करने को कोशिश करता हूं। यहां पे ये सन है, सनलाइट यहां पे पास हो रहा है। यहां लिखा है कि hexagonal cross section is hexagonal. Actually जिस आइस क्रिस्टल का बात किया था उसका क्रॉस सेक्शन हेक्सागोनल होता है और यही हेक्सागोनल क्रॉस सेक्शन वाली जो आइस क्रिस्टल है उसके थ्रू जब लाइट पास होता है, ये लाइट, ये लाइट क्या करते हैं, ये लाइट जो है यहां से रिफ्रैक्ट होते हैं। ये लाइट यहां से, जैसे, जैसे ये सनलाइट का डायरेक्शन है, एक्चुअली इस लाइट को जाना था इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में जाना था, बट ये ना, ये, ये डेविएट हो गया है, ये डेविएट होता है और उसी समय डिस्पर्सन होता है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले प्रिज्म वाला कंसेप्ट आपको बताया था। तो फ्रेंड्स देखिए, प्रिज्म का एक्शन तब होगा, प्रिज्म एक्शन तब होगा जब, जब, जब ऐसा इंक्लाइन सरफेस होंगे, इंक्लाइन सरफेस के थ्रू प्रिज्म एक्शन देखा जाता है। तो ये यहाँ पे लाइट डेविएट भी होता है, जैसे ये जो एंगल है ये करीब ट्वेंटी, करीब 22 डिग्री होता है। 22 डिग्री होने की वजह से हम इसलिए हम इसको बोलते हैं 22 डिग्री SUN HALO. जो बेंगलुरु में देखा गया था वो भी एक 22 डिग्री SUN HALO था। यहां से ट्वेंटी, अ, 22 डिग्री में, अ, लाइट डेविएट होता है और उसी समय लाइट डिस्पर्सन भी हो जाता है। डिस्पर्सन हो गया तभी तो आपको अलग-अलग कलर्स प्रोड्यूस होते हुए दिखेंगे, है ना। तो ऐसा ही ये क्रिस्टल है, देखिए ये क्रिस्टल, ये और एक क्रिस्टल, ये और एक क्रिस्टल, ये और एक क्रिस्टल, ऐसे इननंबरेबल क्रिस्टल्स होते हैं, लाखों करोड़ों क्रिस्टल्स होते हैं जो लाइट को इस तरीके से रिफ्रैक्ट करते हैं और उस समय इसको डिस्पर्सन करते हैं, जिससे SUN HALO क्रिएट होता है, राइट। सो अभी मैं इसको और भी, अ, थोड़ा सा एलाबोरेटली एक्सप्लेन करने के लिए कोशिश करूंगा। अ, तभी देखिए ये 22 डिग्री में, 22 डिग्री में ये ऑब्जर्वर है, जो ऑब्जर्वर है यहाँ पे जो ऑब्जर्वेशन कर रहा है, तो ये है ऑब्जर्वर। तो ऑब्जर्वर के पास ये लाइट जब पहुंच जाता है तो ये ना, ये एक सर्कल बनाता है, मतलब यहां पे आपको ऐसा एक सर्कल, सर्कुलर, सर्कुलर ऐसा, अ, अ, स्ट्रक्चर दिखता है जो आपको वहां पे रियल फोटोग्राफ में दिख रहा था, है ना। ये एक सर्कल है और ये सर्कल का जो रेडियस है ये 22 डिग्री, अ, यहाँ पे डिस्क्राइब करता है, ओके, सबटेंड करता है, इसलिए इसको बोला गया 22 डिग्री SUN HALO. अब इसको थोड़ा सा अलग एंगल से देख लेते हैं। देखिए मैं जो अभी एक्सप्लेन कर रहा था, यहाँ पे देखिए आपको लाखों करोड़ ऐसा क्रिस्टल्स है, ये सारे हेक्सागोनल स्ट्रक्चर है। So these are the crystals. यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ना, ये सारे क्रिस्टल्स होते हैं और ये क्रिस्टल जो है, जैसे कि ये क्रिस्टल है, ये क्रिस्टल है, ये क्रिस्टल है, ये सारे हेक्सागोनल आइस क्रिस्टल्स है जिनका क्रॉस सेक्शन हेक्सागोनल है। तो यहां पे सन देखिए, सन इस तरफ है, सन से सनलाइट, सनलाइट जो है ऐसे आ रहे हैं, सनलाइट आके क्या हो रहे हैं, ये सारे सनलाइट जो है, ये जो बीम है सनलाइट के, ये उस क्रिस्टल के थ्रू पास हो रहे हैं। जो अपर लेयर है, मैं बताया था कि ट्रोपोस्फियर का अपर लेयर में जो क्लाउड्स होते हैं, तो ये वो क्लाउड है, ये, ये अपर लेयर क्लाउड है, राइट। ये जो क्लाउड आप देख रहे हैं ये एक्चुअली, एक्चुअली ये अपर लेयर क्लाउड है और इसी क्लाउड में ये सारे क्रिस्टल्स सस्पेंडेड स्टेट में रहते हैं और वो जो सस्पेंडेड स्टेट में क्रिस्टल्स रहते हैं उसके थ्रू लाइट पास करके यहां ऑब्जर्वर पास पहुंच जाता है, ऑब्जर्वर के पास पहुंच जाता है और उसको जो है SUN HALO दिखाई देता है, राइट। और कलर पैटर्न क्यों दिखता है, that is due to dispersion of light, ये आपको मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं। ये 22 डिग्री, ये एंगल कितना बनाता है, 22 डिग्री एंगल बनाया, जिसको हम बोलते हैं 22 डिग्री SUN HALO बोलते हैं। और यहां पे ये एक सर्कल बनेगा, मतलब ये एक सर्कुलर स्ट्रक्चर दिखेगा। वो सर्कल देखिए, ये जो सर्कल है जिसका सेंटर में सन होता है, ये जो सर्कुलर स्ट्रक्चर दिखेगा उसको बोला गया SUN HALO. That means ये जो पार्ट है, हम इसको ही, ये वाला पार्ट को ही क्या बोलेंगे, this is called as halo, इसको SUN HALO बोलते हैं, राइट। ये जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, है ना। चलिए दोस्तों, यहां पे जो है आपको ये पूरी तरह से एक्सप्लेन किया गया। ये जो रिंग जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है ये सन है, तो इस चीज को यहां पे रिप्रेजेंट किया गया है। जैसे आप SUN HALO देखना चाहते हैं तो इस तरीके से आपको दिखेगा, है ना, ठीक है। तो, अ, that means इस तरीके से एक अजीब सा फिनोमेना अभी बैंगलोर में दिखाया गया था। ये बहुत ही रेयरेस्ट, रेयरेस्ट फिनोमेना था। बट जो कोल्ड कंट्री होते हैं, कोल्ड कंट्री में एक्चुअली कोल्ड होने की वजह से आइस क्रिस्टल्स बनना काफी नॉर्मल होता है। वहां पे फ्रीक्वेंटली ऐसा SUN HALO क्रिएट होते हैं, इस तरीके से दिखाई देते हैं। ये एग्जैक्टली ये जो फोटोग्राफ है ये बैंगलोर से लिया गया है। ये वाला SUN HALO जो है एग्जैक्टली ऐसा ही दिखाई दिया था और आपको इसका एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया है ना। और ऐसा ही SUN HALO जैसे आज हमने रिफ्रैक्शन की वजह से SUN HALO को एक्सप्लेन किया, ऐसा ही SUN HALO रिफ्लेक्शन की वजह से भी क्रिएट होता है। खाली रिफ्रैक्शन नहीं, आज तो मैंने आपको रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट और डिस्पर्सन के थ्रू एक्सप्लेन किया, बट SUN HALO रिफ्लेक्शन की वजह से भी क्रिएट हो सकता है। बट अगर रिफ्लेक्शन के द्वारा क्रिएट हुआ तो फिर वो कलर नहीं दिखता है, वो आपके ऐसा व्हाइटिश दिखता है, कलर्ड नहीं दिखता है, राइट। चलिए कोई बात नहीं, ऐसा ही अलग-अलग तरीके से जो सिचुएशंस क्रिएट होते हैं नेचर में, नेचर में जो सिचुएशंस होते हैं, जो नेचुरल सिचुएशन होते हैं, उसको ही एक्सप्लेन करना प्रॉपर नॉलेज का एक्सप्लोरेशन होता है। तो अगर आप स्टूडेंट्स, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको हमेशा हमेशा नॉलेज को इस एंगल से सोचना चाहिए। बस बुक के कीड़े बनने से नहीं होता है बच्चों, बुक के कीड़े तो बनना है, प्रॉब्लम सॉल्व करना है, बट आपको अपना सराउंडिंग जो है उसको भी एक्सप्लेन करने के लिए कोशिश कीजिए और यही आपका रियल नॉलेज एक्सप्लोरेशन होता है। चलिए बच्चों, आज का ये एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हुआ। सो आप इस ब्यूटीफुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फिर हम नेक्स्ट सेशन से आपसे मिलेंगे। Okay friends, bye, all the best.